साँथ में आपको सिखाने जा रही हूँ, aquatic animals के बारे में ठीक है, Aquatic means होता है water, और animals आपको पता ही है तो जो animals हमारे water में मिलते हैं, उनको हम कहते है aquatic animals, अब जैसे कि देखिया FIRST है हमारा क्राब, तो क्राब हमारा water में पाया जाता है, फिर आता है हमारे स्टार फिश अभी स्टार फिश क्यों का है से क्योंकि देखिए स्टार के शेप की है यह भी हमारे वाटर में मिलती है सी होर्स अभी होर्स की शेप का है पर सी में रहता है इसको सी होर्स कहते है फिर डॉल्फिन आप सभी बच्छों ने डॉल्फिन देखि किया है फिर नेस्ट आता है हमारा टर्टल और ये भी हमारा एक्वर्टिक एक एनिमल है अब आप इनको देखें और लर्न करें और आपको इस सारे के सारे ये तो मोस्ली आप कार्टून्स देखते हैं उसमें आप वह दिखाई देते हैं और थांक्स वर वचिंग दे वीडियो किट्स